Brought to you by Infinix.
आज पगली उदास है, इसके इन्फिनिक्स स्मार्टफोन्स की सेल मिस हो गई ना। अरे पगली टेंशन मत ले, इन्फिनिक्स स्मार्टफोन्स पे आ रही है सेल फिर एक बार। पगली सेल अभी बाकी है।
वीरेंद्र जी, कैसे याद किया जाए Mulayam Singh यादव के राजनीतिक दांवपेच को और उनकी विरासत को, उनके बनने की कहानी बनाइए, किस तरह की मुश्किलें थी? हम जानते हैं कि उनके पॉलिटिकल करियर की शुरुआत कैसे हुई। उन्नीस सौ सड़सठ में वो पहली मर्तबा जसवंत नगर से चुनाव लड़े। हम ये भी जानते हैं कि चौधरी चरण सिंह के आशीर्वाद से उन्नीस सौ सतहत्तर में जब राम नरेश यादव की सरकार बनी तो वो पशुधन के मंत्री भी बने। हम ये भी जानते हैं कि उन्नीस सौ अस्सी में उनका जसवंत नगर से चुनाव हारना स्वाभाविक नहीं था। कई लोग इटावा में आज तक ये कहते हैं कि उस चुनाव में प्रशासन का दबाव बहुत था कि Mulayam Singh हारे। और हम ये भी जानते हैं कि वही चौधरी चरण सिंह जब अपने राजनीतिक वारिस चौधरी अजीत सिंह को लॉन्च करते हैं तो किस तरह की टसल होती है। Mulayam Singh यादव को लोक दल के विधायक दल के नेता के पद से हटाया जाता है। तो हमने ये भी देखा कि फिर किस तरह से उन्होंने चौधरी देवीलाल और चंद्रशेखर का साथ लिया और अपने आप को राजनीतिक रूप से मजबूत किया और उन्नीस सौ नवासी के आखिरी महीने में पहली बार मुख्यमंत्री बने। आप इस पूरी जर्नी को किस तरह से देखते हैं, खासतौर पर इसकी शुरुआती वर्षों को?
देखिए, आप तो उन्नीस सौ सड़सठ की बात कर रहे हैं, मैं और पीछे जाता हूँ।
जी।
देखिए, Mulayam Singh ने अपनी इस राजनीति का सफर तो उन्नीस सौ चौवन में ही शुरू कर दिया था, जब एक जमाने में उत्तर प्रदेश में सिंचाई की दरें बहुत बढ़ गई थी और Lohia जी के नेतृत्व में आंदोलन हो रहा था और Mulayam Singh की आयु सिर्फ पंद्रह वर्ष थी। उसी समय उसी आंदोलन में वो कूद पड़े थे और बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। तब से लोगों ने उनको पहचानना शुरू कर दिया था कि ये लड़का जो है आगे चल के कुछ करेगा, और वो लगातार जो है आगे बढ़ते गए। अपने छात्र जीवन में भी उन्होंने जो है छात्र जीवन में कॉलेज में अध्यक्ष रहे। कुश्ती का उन्हें बड़ा शौक था। उन्होंने अपने राज्य स्तरीय प्रतियोगिताओं में बड़े बड़े पहलवानों को चित किया और उसके बाद जब सबसे पहले उनको जो है सिक्सटी सेवन में सिक्सटी सेवन में जो है उनको यहाँ विधायक बनने का मौका मिला था। लेकिन इनकी जो विवादित चीजें हैं, दो तीन घटनाएं बहुत विवादित हैं। एक तो इन्होंने अयोध्या आंदोलन में जो आंदोलनकारियों पे गोलियां चला दी थी, वो सबसे बड़ा विवाद का विषय रहा था। और इनका जो 89 में जब ये मुख्यमंत्री बने थे तो अजीत सिंह के साथ जो इनका संघर्ष हुआ था वो भी जो है काफी याद करने वाला है। और तीसरा वो जो मायावती के साथ गेस्ट हाउस कांड हुआ था, वो भी एक बहुत ही ऐतिहासिक विवाद रहा था। ये तीन घटनाएं इनके जीवन में उत्तर प्रदेश में काफी चर्चित रही हैं।
जी, इन घटनाओं पर आएंगे एक एक करके। राहुल जी, मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि थोड़ा दर्शकों को हमने और आपने सबने पढ़ा है, लेकिन नए सिरे से हम बता पाएं कि Mulayam Singh यादव जिस अति सामान्य गरीब पृष्ठभूमि से आते हैं, जिस सामाजिक वर्ग से आते थे, ऐसे में उन्नीस सौ सड़सठ में उनका चुनाव लड़ना इटावा की ज़मीन से, जो सोशलिस्टों का एक ठीक ठाक बड़ा गढ़ था, कमांडर अर्जुन सिंह भदौरिया सांसद रहे थे, नत्थू सिंह जी विधायक रहे थे, वो राजनीति में किस करवट का इशारा कर रहा था? क्योंकि Lohia का गठजोड़ अपने पीक पर नजर आया था उन्नीस सौ सड़सठ के तमाम राज्यों में हुए विधानसभा चुनाव में, और फिर कई लोगों ने उसको लोकसभा चुनाव के साथ भी जोड़ा था, क्योंकि पहली मर्तबा Congress संघर्ष करती नजर आई थी और कई राज्यों में उसने सत्ता गंवाई थी और फिर संयुक्त विधायक दल की संवित सरकारें कई जगह आई थी।
सौरभ, सबसे बड़ी यह है कि वो टर्निंग पॉइंट इसलिए था Mulayam Singh यादव का उस समय Politics में आना, क्योंकि वो एंटी कांग्रेसिज्म जो आपने कहा ना, एंटी कांग्रेसिज्म जो है वो एक तरह का क्रिस्टलाइजेशन हो रहा था उसका। क्या है कि उससे अगर पहले देखा जाए तो ऑपोजिशन टू Congress यानी विरोध जो Congress का था वो कुछ लोगों के दिमाग में सेपरेटेड बाय टाइम, डिस्टेंस और आइडियोलॉजी था कि मैं कोई लेफ्टिस्ट था, कोई कुछ था। तो क्या है कि वो उनका एक स्वरूप जो क्रिस्टलाइज्ड फॉर्म में विरोध का होता है वो दिख नहीं रहा था। और Ram Manohar Lohia जैसे लोग जो हैं वो धीरे-धीरे आगे आ रहे थे, वामदल जो हैं वो अपनी प्रैक्टिस को आगे बढ़ा रहे थे, तो कहीं ना कहीं एक स्वरूप बन रहा था। और इस कारण से आप देखिए कि उस पीरियड के जो लोग थे उन्होंने अपनी पहली लड़ाई, पॉलिटिकल लड़ाइयों में सबसे ज्यादा चोट अगर पहुंचाई तो उन्होंने Congress को ही चोट पहुंचाई। इसीलिए मैं कहता हूं, मैं कहता हूं कि अगर, अ, मुलायम, क्या है कि Mulayam Singh यादव, लालू प्रसाद यादव, ये कुछ ऐसे नेता हैं जो कि टेक्स्ट बुक्स में नहीं आएंगे। ये टेक्स्ट बुक्स में इसलिए नहीं आएंगे क्योंकि ये उस समय पे पैदा हुए या Politics में इनका कदम पड़े जिस समय पे इनको Politics को, अ, में कोई सोफिस्टिकेशन की स्पेस नहीं थी कि कोई नफासत से राजनीति लड़ी जाए, अच्छे खूबसूरत भाषण हो, कहीं जाकर के किसी सेमिनार में बोलें, वो स्पेस नहीं थी इनके पास। इनको हर चीज मैदानी में, जैसे कहते हैं ना, मुलायम ने अपनी Politics को कहते हैं, मैंने लिख-, अ, कहूंगा कि he was, he fought his politics like a wrestler. पूरी Politics उनकी रेसलर की तरह थी, क्योंकि वही एक जरिया उनको दिखा कि सब्जुगेशन जो है, किसी पे हावी हो जाना ही Politics का आगे बढ़ने का तरीका था, और वो हावी हो जाना जो था वो अंडरलाइन था उनकी Politics का। इसीलिए आप देखिए कि ये सब लोगों को बारे में कहा जाता है कि they are opportunist. उनके लिए कहा जाता है कि इन्होंने जो भी किया, जैसे सक्सेना जी ने कहा कि उनके बारे में कौन जो चीजें याद रहती हैं तो वो याद रहता है कि वो गोली चलाई गई अक्टूबर के आखिरी और नवंबर के शुरू में। लेकिन ये बात भी तय है कि क्या अगर उस दिन गोली नहीं चलती तो उस दिन वही होता जो 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को हुआ था। एक मुख्यमंत्री की ज़िम्मेदारी क्या एक हम कल्याण सिंह को कहते हैं कोर्ट ने सजा दी, उनको एक दिन की दी, लेकिन किस चीज की सजा दी गई थी? BJP पॉलिटिकली बैनिश हुई, एक अनटचेबल हो गई उस पीरियड में। क्यों? क्योंकि उसने babri masjid तोड़ी। और क्या उस दिन एक जस्टिफिकेशन था कि क्या एक चीफ मिनिस्टर करे? देखिए, पॉलिटिकल उसका गोली चलाने का एक, मैं कहूँगा कि फॉल आउट जो है या डिसीजन जो वो पॉलिटिक्स से प्रेरित हो सकता है, लेकिन एज ए चीफ मिनिस्टर तो उसके दो आयाम हो सकते हैं। आ, इसलिए मैं कहूँगा कि Mulayam Singh यादव की Politics जो है वो इस तरह से शुरू हुई कि आज अगर BJP 2015 में कहती है Congress मुक्त भारत, अगर ममता बनर्जी कहती हैं कि मैं सत्ता में काबिज हूँ Congress को हरा के, अगर trs हैं, जगनमोहन रेड्डी हैं, ये सारे जो दल आज एक Congress की स्पेस लिए बैठे हैं, इसका क्रेडिट जो है, इसका क्रेडिट कहीं ना कहीं Mulayam Singh यादव जैसे लोगों को जाना चाहिए, Ram Manohar Lohia को जाना चाहिए, इन लोगों को कि उन्होंने एंटी कांग्रेसिज्म को, Congress की जो मोनोलिथ स्ट्रक्चर था उसको तोड़ने में, ऑपोजिशन को स्टैब्लिश करने में काफी मदद करी। उसके बाद अगर आप देखिए तो एक पीरियड जब आता है उत्तर प्रदेश की Politics में, जब 1993 में मुलायम और मायावती इकट्ठे हो जाते हैं, और उसके बाद जो गेस्ट हाउस कांड कहा सक्सेना साहब ने, बिल्कुल सही था, उसके बाद एक पीरियड आता है जिसमें देखिए कि BJP या Congress वो नंबर तीन और चार की पार्टी है, और जो नंबर वन और टू की पार्टी है वो मुलायम और मायावती है, यानी सपा और बसपा। यानी तमिलनाडु की Politics में जिस तरह से साउथ में हुआ था कि एक मेन स्ट्रीमिंग हुआ ऑपोजिशन का, नॉन Congress पार्टीज का एक मेन स्ट्रीमिंग हुआ ऑपोजिशन का, वो मेन स्ट्रीमिंग आपको उत्तर प्रदेश में, नॉर्थ इंडिया में ऑपोजिशन पार्टीज हावी हो गई देश की नेशनल पार्टीज पे।
और 2002 से 2017 तक तो उन्हीं दोनों के बीच बसपा सपा बसपा जी।
वो मेन स्ट्रीमिंग हुआ, दोनों के बीच में पूरा कॉन्टेस्ट चलता रहा। और सोचिए कि नेशनल पार्टीज बार बार दूसरी पार्टीज की पिछलग्गू बनने को तैयार थी, स्टेपनी बनने को तैयार थी कि किसी तरह से पॉलिटिकल होल्ड मिल जाए। BJP जैसी पॉलिटिकल पार्टी जो कि उन्नीस सौ नवासी से लेकर के उन्नीस सौ बानवे तक मंदिर के ऐसे अश्वमेध घोड़े पे चढ़ी हुई थी कि कोई उसको रोकने वाला नहीं था। आप ये सोचिए कि वो इस चीज का इंतजार करती थी कि अब मायावती हटेंगी और सत्ता हमें बराबरी, वो जो टर्न बाय टर्न मिलेगी, उस चीज का इंतजार BJP किया करती थी। Politics को इस लेवल पे ले आना कि बड़ी पार्टियाँ किसी राज्य से बेदखल हो जाएँ, किसी Congress जैसी पार्टी को 1967 में पहला चुनाव जीता हुआ एक पहलवान, चाहे साम दाम दंड भेद से उन्नीस सौ नवासी में जो चुनाव Congress हारती है, रिवाइवल हो सकता था, लेकिन उसके चांसेस किसने खत्म करे। आप देखिए कि उस समय मंडल की आंधी थी।
हम्म।
वी, रा, आपके राजीव गांधी जी ने मंदिर के द्वार खोल करके, मस्जिद के द्वार खोल के पूजा याचन के लिए एक पॉलिटिकल अनलीश कर दिया था फॉर्मूला। नवंबर के महीने में आपने शिलान्यास राजीव गांधी ने वीएचपी का अलाउ करके कमंडल का तूफान दे दिया था।
हम्म।
1990 में अगस्त आते आते वीपी सिंह ने मंडल रिलीज कर दिया था। आप बताइए कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद ऐसा पॉलिटिकल कॉन्फ्रंटेशन धाराओं का आपने कहीं नहीं देखा होगा। और उस समय पे Mulayam Singh यादव एंटर करते हैं और चुनाव अपने इंक्लूसिवनेस, मुलायम की एक खूबसूरती थी Politics की कि वो जोड़ टाक करके अलायंस बड़े अच्छे बनते थे। हम जिसको आज क्लासिक सेंस ऑफ अलायंस कहते हैं वो नहीं थे, लेकिन वो एक अलायंस क्या होता था कि चलते चलते मैंने किसी का हाथ पकड़ लिया।
हम्म।
यानी ये अपने आप में मुलायम एक अलग लीडर, मैं इसलिए भी कहता हूं कि नत्थू सिंह जो उनको मिले, Ram Manohar Lohia से मिलवा दिया, तमाम लोगों से मिलवा दिया, उसके बाद ये अकेला अपने Politics का ऐसा आदमी है, यानी नरेंद्र मोदी भी देख लीजिए तो एक समय पे एल के advani उनके मेंटर थे, बाद में संबंध खराब हो गए लेकिन मेंटर थे।
जी।
लेकिन मुलायम ऐसा अकेला नेता है जिसने नत्थू सिंह के बाद सारे मेंटर अपने आप चुने और अपने आप गिराए, कोई उनका मेंटर बना नहीं। यानी वो देवीलाल उठे तो देवीलाल से सट गए, जब देवीलाल और बहुगुणा जी का झगड़ा हो रहा है तो वो हेमवती नंदन बहुगुणा से सट गए, जब बहुगुणा साहब के साथ प्रॉब्लम आ रही है तो वो चंद्रशेखर के साथ चले गए। तो यानी सोचिए एक नेता ऐसा है कि वो मेंटर बदलता है। हाँ, उसमें यह था कि उस समय Politics बहुत विषम थी। क्यों? क्योंकि वो उत्तर प्रदेश 403 सीटों का नहीं 425 सीटों का था। उत्तराखंड की जो पॉलिटिकल डाइवर्सिटी थी वो यूपी के बांदा से बिल्कुल अलग थी, कोई यानी कोई मेल मिलाप नहीं था। उस कॉम्प्लेक्सिटी के बीच में Mulayam Singh यादव ने गोली चलाई, अपने को पोजीशन किया, मंडल का फायदा उठा, नेचुरल मिल रहा था, कमंडल का फायदा BJP को मिल रहा था। उसका एक नेचुरल करोलरी है कि BJP हिंदुओं का फायदा उठा रही थी कमंडल का, मुलायम ने उसमें मुलायम मुस्लिम वोट को खींच लिया। मुस्लिम वोट को खींच करके ओबीसी और आ, मुस्लिम का एक कॉम्बिनेशन बनाया और उसके कारण Congress को एक तरह से कहा जाएगा कि उसका जो कोर कॉम्पिटेंस था सेकुलरिज्म का, वो समाजवाद से जोड़ करके, समाजवाद सेकुलरिज्म जोड़ करके Congress को लॉन्ग टर्म इविक्शन जिसे कहते हैं, बेदखली का नोटिस दे दिया था।